तो आज हम शुरू करते हैं गुमे किसी की प्यार में सिरियल के आज के एपिसोड की शुरुआत कर रहा है तो शुरुआत करने से पहले हम आपको बता दें कि यदि आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर कर देजगा पूरा देखने के बाद कहानी सुनने के बाद आपको जैसे लगे तो कमेंट भी कर देजगा तो आए शुरू करते हैं गुमे किसी के प्यार में के सिरियल के आज के एपिसोड की तो आज के एपिसोड के शुरुआत होती है लिदेल सभी और न Joshi अनिस्थ हमकर तो शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा पी शेट सा जाते हैं मोट लेते हैं जैसा कि आब को पता है कि आज के कहानी यह दी आपको जान नहीं है तो होड़ा सा पीछे जा! जानेंगे हम, तभी समझ में आएगा कि आज की कहानी क्या है, पुरा वस्तार रूप से हम समझ पाएंगे, तो बस थोड़ा सा चर्चा करेंगे पीछे की कहानी का, तो जैसा कि आप जानते हैं कि कल के एपिसोड में यह हुआ था कि सवी ने यह बताया हरेनी के ससुराल वालो को कि उन्होंने पूछे तुमारा इंटर्वीव हो गया, क्या हुआ, क्या नहीं, तो जानते हैं आपके सिरादे से पूछ रहे हैं, तो इस इरादे के बारे में चर्चा करेंगे, अभी हम बता दें कि जो सवी है, वो बोलती है कि जी हाँ, हमारा इंटर्वीव तो हो गया, लेकिन अभी नहीं हुआ है तो इंटर्वीव हो गया उसमें इतने सरे इतना मांगे हुए मतलब कि पुराने डॉक्यमेंट्स चाहिए उनलों को पैसे भी चाहिए तो उनकी सास कहते हैं कि तो हम तुम्हारा पैसा भी भरें यहीं काम है दो-दो बहु को पाले यहां पर है ना तो आज की कहाने की शुरुआत होती है सवी और उनके जीजु यानी की हंजनी के हस्बन द्वारा तो उनके हस्बन बोलते हैं कि तुम्हारे इंटर्वीव तो हो चुका है तुम्हारे एड्मिशन बाकी है तो मैं नहीं जानता मैं भावानी को कॉल करता हूं और फिर है तो फिर वह बोलती है कि क्यों नहीं ऐसा कर सकते तो उनकी ममी बोलती है कि ऐसा नहीं कर सकते मतलब क्या हुआ तुम इतने दिन रुकी हो पैसे दो उसके तो वह भी बोलते हैं हरे निकालने लगती है कि पांच हजार है तो कहते हैं कि हां तो पांच हजार है तो इधर ला लेकिन तेरा आना जाना भीन कैसे करें तो फिर वह गुटती कोई बात ने में एक न सब्सक्राब किया गजाए में करें करें कर क्या लें देती हैं पैसे देखिशन प्कार कैल भीन पट〉 जैसा कि इनके विवहार से आप पता लगा सकते कि कितनी लालची किस्म की ओरत हैं कितनी घटिया सोच वाली हैं तो यह देखिए कोई भी एक उसकी जगा मान के चले इनके बेटा है अभी तो फिलाल बेटा ही दिखाई दे रेश्ट्रो में लेकिन जो बेटी रहती तो क्या उ शेयर करिएगा अपने मुताबिक जैसे आपको लगें इनका करेक्टर अभी फिलाल तो देख रहे हैं कि अभी हद शुरू हुआ है कहां तक जाएगा कोई उसका सीमा पार लग सकता है उसकी कोई आदमी था नहीं लगा सकता है कहां तक जा सकता है तो यह देखिए आप सभी है यह वह दे तो रही है पैसे लेकिने कर दो देने पड़ रहे हैं लेकिन कोई बात नहीं कुछ करना पड़ेगा वो सोच नहीं पाती है तब तक यह देखिए इधर जो इशान जैसा कि पता है आपको कि रीवा को लेकर के वह बहुत दिमागी तोर पर परशान है कि देखिए तो अनके जो दोस्त है वो आते हैं कि कि जो समझात है है तो वह पर आते हैं इशान को लेकर के और एक डॉक्टर के पास जो मतलब सही सलाद है और उनको लेकर क्याते हैं इशान को उनके पास और वो जब जाते हैं देखिए तो यह समझाने वाले हैं डॉक्टर बोलते हैं कि ऑठ कि कि आप रीवा के बारे में और आपको किसके बारे में लेकर प्रॉबब्लम में आपकी दोस्त या वाइव या मां जो भी अभी कि जिस सच पर एक परेशान little us कि उसके बाद करें तो इसको आप करने ने हैं कारें गे नहीं पे नहीं करें चलिए हम एक तरीका बताते हैं और उसके बाद वो बोलते हैं कि आप सोईए आंखे बंद करिए और सोचिए कि क्या हुआ है और इशान ये सब सोचते हैं कि क्या हुआ है तब तक उनको वो सोचते सोचते उनको आता है कि बोलते हैं कि रिवा तुम मुझे छोड़ करके हुग में तुम्हारे और करियर के बीच में मैंने करियर ऑफ कुछ किया इसलिए मैं लंडन गहीं लेकिन एक बात सब्सक्राइब कि मतलब मैं लंडन जाते वक्टी रो रहती तो इसान भूले कि नहीं मैंने तो तुम को देखा था कि तुम उस समय हस रही थी पर फोटो कीचवा रह सकता और एक महीने के प्यार में क्या ही ऐसा है कि आदमी समझ पहता है यह कहते कि क्यों नहीं प्यार तो बहुत बड़ी चीज होती एक महीना बहुत दिन होता है हर किसी को कोई ने कोई समझ जाता है कुछ ने कुछ तो ऐसे कैसे बात कर रही है तो तो फिर वह बोलते हैं कि त तो भूपते रह जाते हैं लेकिन वहां से निकल जाती हैं तब तक हिनका यहां से आख खुलता है और परेश्रान हो जाते हैं चोकि एक हॉस्पिटल में हो और यह देखिए डॉक्टर फिर जाने लगते हैं तो उनके दोस्त बोलते हैं क्या हुआ डॉक्टर साव फिर उनको कुछ याद आया यह देखिए फिर वह अपने इशान दोस्त के साथ निकल जाते हैं और इधर सवी सवी आसु बहार रही होती है मैरे रास्ते मेरी मंजील इतने मतलब अभी पास में आ गया है लेकिन मेरी उलजने यानी मुसीबते समाप्त होने का नाम ही नहीं ले रही हैं हर जगह कोई नो कई मुसीबत आजरी मैं कैसे क्या कर मुझे समझ में रहे पिर वह सोचती है कि कैसे यह इशान के ताओ जी बोलते जाना और दूसरी बात यह है कि आना तो है ही लेकिन तुमको कि कल पैसे भी लाना है और पिछले जो डॉक्यमेंट से वह भी लाना है यदि नहीं ला पाई तो यहां से निकल जाना दूरी से अब प्रोने लग जाती है तब तक उनकी बहना आती है क्या हुआ तो अभी तक जागी है सोई नहीं क्यों परिशान है फिर वह गले लग के रोने लगती है वो लेकिदिया मुसिबत कम होने का नामी निलिर में कैसे पैसे दूँगी क्या करोंगी मुझे कुछ समझ में नहीं ह अरे क्या करों और लेकिन मैं आप यहां तक आई हूं तो खाली है फिर घर नहीं लोटना चाहती है तो कहते हैं कि तु पागल है इतना दुर तकाई है इतनी हिम्मत रखती है तो इतनी काबिलियत है तुझ में और कुछ चीजों के लिए तु छोड़के फिर वहां जाना च वह कंगन निकाल के देती हैं उनको कहते हैं कि नहीं नहीं दीदी ऐसे नहीं ताई तुम तुम तेरा कंगन में नहीं ले सकती नहीं छोड़ दे इसके बाद रहे पगली तु बहन है मेरी ना तो जाए अब आई-एस बनेगी तो सोच देना फिर प्रते हां मैं आपने डारी देखिए दोनों बहनों में काफी प्यार है जो कि एक सवी के लिए हिम्मत का काम करता है उनकी मैम के बाद यह देखिए और इससे काफी प्रेरीत होती है अपनी ताई से वेकताई है और एक आज है जो उनको प्रोटेक्ट करती हुए दिखाई दे रही है और आची बात है उल्ज़ने बहुत होती है लेकिन एक प्रोटेक्टिव इंसान है जो प्रोटेक्ट करें तो इससे थोड़ा हिम्मत ज्यादा मिल जाता है और हिम्मत पिर टुड़ता नहीं बलकि जुड़ जाता है और कई हमत मिलकर एक आच्छा से होसला रखने का थाकत रखता है यह फिर तो बोलते हैं कि पता नहीं थोड़ी दिर में ठीक हो जाएगा आप लोग उसको छेड़िये मत एकांत में रहने दीजे मैं यहीं आप से बिंती करता हूं उसको थोड़ा एकांत की जरूरत है अभी कुछ पूछिएगा मत उससे और बहुत जरूरी है एकांत और मैं अभ किस टेंशन में आप तो रिवा का इंटर्वीव हो चुका है और उसमें इंट्रेंस भी पास कर चुकी है एड्मिशन मिल चुका है तो अब तुम क्यों परिशान हो रहे हैं तब तक वह समझाई रही होती है तब तक उनके पास पॉल आती है इनकी शान के ताउजी की तो ब ठाल लेते हैं और उनको डाड़ते हुए बोलते कि अपनी बेटी को समझाओ अब तुम्हारी बेटी की वज़े मैंने बहुत कुछ जहला बेच मंडप में उचोड़के भाग गये सब सारे लोगों के समाज के बीच में अज़श्ट करना महनत का कम था मैंने किया अब मेरे इतने दिन से घर में थी क्या सारा काम हो चुका है ना अब उसकी समझ सकते कि कि इतने हद तक के जा सकते हैं तो वहीं काम कर रहे हैं और सुबह की शुरुआत होती है तो सभी कुछ चाय पैठाई है एक तरफ एक तरफ पुहा बना रहे हैं तब तक खारणी आती हैं उनको देखती हैं बोलती कि यह क्या तो सुबह सुबह यह सब चाय वाइं इंटर्वीव तरह तो फिर बोलती कि नहीं दीदी अभी तो इंटर्वीव के लिए थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन सुबह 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 इसलिए उठ गई कि जल्दी बना कि चली जोओंगी इस और जरूर पास करना हुच और जरूर है फिर ոी पहरी जाँ कैसे भूलूंगी तो बात करती है कि 9 बज़े का कुछ रख्वाएं बात करने का तो बहुरते कि हम बात कर लिए है वह बूले है 9 बज़े आने का आफिस में तो यह देखिये कुछ डॉक्एमेंट अगश्राइब के लिए कि फिर उर्खतर हैं पैसे का इंतजाम करके नहुत आते हैं जाते हैं सुनार के पास यह देखिए बोलती है कि तो कनगन का ही आधा मिलेगा मुझे जल्दी बताई यह दिखाते हुए बुल तीकिक हरणी का Гontsch ने बता रहे हैं तो पर सूमिल तब तक भो पूरा को उनकी कॉल आती है बोलते हम जल्दी आ रहे हैं और उसके बाद यह देखिए वो पुछने लगता है कि आप कहां से आप यहां की तो नहीं होगी जिसने कंगन दिया है और आपका नम दोनों का एड्रस चाहिए तो बोलते हैं क्यों एड्रस ऐसे क्यों नहीं हो पाएगा तो खहते हैं कि नहीं पता नही किस्ता है किस्ता नहीं है और फिर वो बोलते हैं कि अपना नंबर क्यों चाहिए तो किया पता कोई चोरी करके लाई हूं और वह इंचानाज है को मेंट चाहिए ना कोई इंप्रूव के लिए तो नंबर देखिए मुझे और उसके बाद मुलती ठीक है लेकिन उनको थोड़ा डाउट होता है देखिए अब डाउट का समधान क्या है तो आगे ही पता चलेगा और इधार देखिए इशान देख लेते हैं इशा मैम सवी सबी पूरा साथ देखाइव रही है और इस तीजय को देख करके वह इशान सवी को बोलते हैं कि जिस औरत का तुमने हाथ पकड़ा है वो वारत मुझे बच्पन में अपना हाथ छुड़ा के चली गेती तो तुम्हारा कुछ नहीं कर सकते दूसरा है कि जब तक तुम तुम्हारा यहाथ पकड़ी रहेगी तुम्हारा इस कॉलेज में कुछ अड्मिशन नहीं होगा और कर पेपर लेते हैं वो क्या एड्मिशन का रफार देते हैं यानि कि लास्ट जो जरिया सभी के लिए लास्ट जो रास्ताहें जिसका मुसीबद घल रहे था और हैं क्या होने महला है यह देखिये अकि मिलेंगतार तुम्हाहरे को मिलेंगे सबने नोहीं और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करना ना भूले, धन्यमादा